वर्तमान में Colors TV पर प्रसारित हो रहा सबसे ज्यादा पॉपुलर शो शक्ति अस्तित्व के एहसास की तो आप देखते ही होंगे, जिसमें आपको प्रीतो का किरदार निभाने वाली मशहूर अभिनेत्री KamyaPunjabi नजर आती हैं, जो अपने किरदार को काफी जबरदस्त तरीके से पर्दे पर उतार रही हैं और दर्शकों का भरपूर प्यार भी हासिल कर रही हैं। बताया जाता है कि इन्हीं की वजह से ही दर्शक इस सीरियल को देखना पसंद करते हैं। लेकिन आप KamyaPunjabi के बारे में तो जानते ही होंगे, पर क्या आप जानते हैं कि इनके पति दिखने में बहुत ही हैंडसम और स्टाइलिस्ट हैं, जिन्हें देख कई गॉर्जियस अभिनेत्रियां भी फिदा हो जाती हैं और शायद आप भी उन्हें देखेंगे तो बिल्कुल हैरान रह जाएंगे। वेल, अगर आप भी इनके हैंडसम पति से रूबरू होना चाहते हैं तो बस बने रहे मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। साथ ही इस दमदार शो के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सीरियल शक्ति अस्तित्व के एहसास की में प्रीतो का किरदार निभाकर घर घर में एक अलग पहचान बनाने वाली अभिनेत्री KamyaPunjabi का जन्म 13 अगस्त 1979 को मुंबई में हुआ था। इसलिए इनकी सारी पढ़ाई मुंबई के स्कूल और कॉलेजों से हुई। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल 2001 में आए हॉरिबल शो फिर कोई है से की थी, पर इन्हें इनकी असली पहचान सीरियल कहता है दिल से मिली, जिसमें उन्होंने करिश्मा सिंह का किरदार निभाया था और अपनी खूबसूरत एक्टिंग के साथ दर्शकों का मन मोहने में सफल साबित हुई थी। इस सीरियल में इनकी शानदार एक्टिंग को देख कई सीरियल्स के प्रोड्यूसर इनसे इतना ज्यादा प्रभावित हुए कि उन्होंने इन्हें अपने शो में काम करने का ऑफर दे दिया, जिसके बाद इन्होंने बैक टू बैक कई सीरियल्स में काम किया, जिनमें वो रहने वाली महलों की, क्या हादसा क्या हकीकत, अस्तित्व एक प्रेम कहानी, नागिन, वादों की अग्नि परीक्षा, डोली अरमानों की और बिग बॉस जैसे तमाम सीरियल्स शामिल हैं। इन सभी सीरियल्स में इन्होंने ज्यादातर नेगेटिव किरदार ही निभाए हैं, जिसके चलते अभिनेत्री काम्या खूब सुर्खियां बटोरती थीं। वर्तमान में भी यह इंडस्ट्री में सक्रिय हैं और सीरियल शक्ति अस्तित्व के एहसास की में प्रीतो के किरदार में नजर आ रही हैं। लेकिन बात करें इस खूबसूरत अदाकारा के पति के बारे में तो इनके पति का नाम शलभ डांग है, जो कि प्रोफेशन से हेल्थ केयर बिजनेसमैन है। वह इनकी लव लाइफ के बारे में बात करें तो इन दोनों की मुलाकात पिछले साल फरवरी के महीने में हुई थी, जहां काम्या अपने करीबी दोस्त के साथ किसी पार्टी में गई थी। उसी दौरान दोनों की मुलाकात हुई और शलभ काम्या को देखते ही पहली नजर में प्यार कर बैठे, जिसके बाद उन्होंने किसी की सहायता से काम्या का नंबर लिया और काम्या से बातचीत शुरू कर दी। हालांकि काम्या पहले से ही डिप्रेस्ड थी और यह नहीं चाहती थी कि यह दोबारा किसी से लव के चक्कर में पड़े, क्योंकि इसके कुछ समय पहले ही इनका करण पटेल से ब्रेकअप हुआ था। लेकिन धीरे धीरे शलभ डांग के अच्छे नेचर को देख यह भी इनसे प्रभावित हो गई, जिसके बाद इन्होंने कुछ ही महीनों तक डेट करने के बाद साल 2020 में अपनी शादी रचा ली। वर्तमान में ये अपनी मैरिड लाइफ को काफी एंजॉय कर रही हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शलभ डांग इनके दूसरे पति हैं।
इस शादी से पहले इन्होंने बिजनेसमैन बंटी नेगी से साल 2003 में शादी रचाई थी और उस शादी से इन्हें एक बेटी का सुख भी प्राप्त हुआ था, जिसका नाम इन्होंने आरा रखा है। पर आरा के जन्म के कुछ सालों बाद ही दोनों के रिश्ते में खटास आ गई, जिसके चलते इन्होंने साल 2013 में आपसी सहमति से तलाक ले लिया। तलाक के बाद आरा की कस्टडी KamyaPunjabi के पास आई, जिनका ये बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती हैं और इन्हें किसी भी चीज की कमी महसूस नहीं होने देती। फिलहाल तो आरा अभी छोटी हैं और धीरू भाई अंबानी स्कूल से अपनी पढ़ाई कर रही हैं। KamyaPunjabi के पति से रूबरू होकर आपको कैसा लगा? आप अपनी राय हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और दिलचस्प खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।